हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के सेशन में हम जानेंगे बच्चों peel test kya hota hai, peel test किसके लिए Perform किया जाता है। आइए बच्चों जानते हैं peel test kya hota hai। बच्चों peel test सामान्यतः आप Resistance Welding में, Resistance Welding में स्पॉट weld के लिए Perform करते हैं और peel test को Slug Test भी कहा जाता है। और peel test destructive testing है बच्चों, मतलब यहाँ पर जॉब को जो है वो डिस्ट्रक्ट किया जाता है आपकी आ, इसलिए किया जाता है। Peel test जो है वो है वो क्या करता है, आपकी weld क्वालिटी को, weld डक्टिलिटी को और साइज ऑफ स्पॉट weld को मेजर करता है। ये सारी की सारी चीजें जो है चेक करता है, इंस्पेक्शन एंड टेस्टिंग करता है। कैसे बच्चों Perform किया जाता है peel test, हमें बता पता है दो सीट पर अगर स्पॉट weld अगर करा बच्चों तो उस पर नगट बनता है, नगट बनता है। एक, नगट का साइज कितना होता है, सिक्स अंडर रूट टी, और टिप डायमीटर जो होती है कितनी होती है आपकी, फाइव अंडर रूट टी। तो हम नगेट का साइज भी यहाँ पर इससे चेक करते हैं। कैसे करते हैं बच्चों, हम क्या करते हैं, स्पॉट वेल्डेड जो पार्ट होता है, स्पॉट वेल्डेड पार्ट जो होता है उसको हम टीयर ऑफ करते हैं। मतलब उसमें जो है हम उसको अगर मैं एक आम भाषा में कहूँ तो weld को, weld को आ, हम दोनों सीट को पकड़ के हम weld को उखाड़ने की कोशिश करते हैं। कैसे करते हैं बच्चों, हमने यहाँ पर आप सामने देख रहे होंगे स्क्रीन पे, वाइस पर दो सीट है, दो सीट को स्पॉट weld किया गया है। तो एक पार्ट जो है सीट का, एक पार्ट जो है सीट का मैंने वाइस पर क्लैंप किया है और दूसरे पार्ट को प्लायर की सहायता से मैं बच्चों को क्या कर रहा हूं, एक शियर फोर्स लगा रहा हूं, शियर फोर्स लगा रहा हूं। और शियर फोर्स आपका हो सकता है परपेंडिकुलर भी हो सकता है किसके, आपका वेल्डिंग प्लेन के, जिस जो आपका वेल्डिंग प्लेन है उसके परपेंडिकुलर आपका हो सकता है, 90 डिग्री पे भी हो सकता है, 180 डिग्री पे भी हो सकता है और टी पील भी होता है। एक दूसरे को आप ऐसे ऐसे दोनों सीट को पकड़ के, दोनों सीट को पकड़ के बीच में weld हो रखा है, ऐसे आप उसको वापस जो है उसको टीयर करने की कोशिश करेंगे, उसको फाड़ने की कोशिश करेंगे। तो जब आपका, जब आपका weld जो है, जब आपका जो peel test आप करेंगे तो उस दौरान क्या होगा कि आपका जो पेरीफेरी वाला पार्ट होगा, केवल पेरीफेरी वाला पार्ट जो होगा weld के चारों ओर नगेट आपका वैसा ही रहेगा, केवल टीयर ऑफ जो होगा वो कौन सा होगा आपका पेरीफेरी, नगेट के चारों तरफ वाला जो पार्ट है वो आपका फटेगा, तो आपका रिजल्ट जो है वो ओके माना जा सकता है। Nugget remain unimpaired and the fracture occur around the periphery. ठीक, ये बताता है आपका कि जो आपका weld है वो आपका अच्छी क्वालिटी का है, आपकी जो weld डक्टिलिटी है वो अच्छा है और weld का जो साइज है वो आपका सही है। तो यहां से आप नगेट का साइज भी मेजर कर सकते हैं कि नगेट का साइज जो आपको मिला वो कितना मिला, क्योंकि इलेक्ट्रोड टिप का जो आपका डायमीटर है वो आपको पता है। इसके अलावा जो नगेट का आपको अगर की टेस्टिंग करनी है, नगेट का अगर आपको डायमेंशन चेक करना है, नगेट का डायमीटर अगर चेक करना है तो उसके लिए आप PEEL Test करेंगे। उसके बाद जो अगर आपको साफ जो नगेट अगर आपको बीच मिलेगा और पेरीफेरी से जो ज्वाइंट है वो पेरीफेरी से टीयर ऑफ होके उसके बाद जो आपको नगेट साफ मिलेगा आप वहां से मेजर कर सकते हैं और इसी से आप साइज ऑफ स्पॉट weld जो है आसानी से मेजर कर सकते हैं। तो हमेशा ध्यान रखें, PEEL Test हो या फिर इसको Slug Test भी कहा जाता है, ये स्पॉट weld के लिए आपके लिए Perform किया जाता है।